अब बात करते हैं जबलपुर की जहां एक सड़क हाथसे में युवक की दर्दनाक मौत हो गई युवक सड़क पार कर रहा था और तभी सामने से आ रही बड़ी कार ने उसे कुचल दिया जिसे उसने मौके पर ही दम तोड़ दिया खास बात यह है कि कार की रफतार भी बहुत जादा नहीं थी जिसके बावजूद ड्राइवर का गाड़ी को नहीं रोकना इस हाथ से पर सवाल खड़े कर रहा है गटा का CCTV फोटेज भी सामने आया है जहां वीडियो में साफ देख रहा है कि उवक रोड के दूसरी तरफ जा रहा है और तभी उसकी दाई तरफ से सफेद रंग की कार आती है ये घटा शनिवार दोपार बिलहरी इलाके की बताई जाती है गोरा बाजार थाना प्रभारी विजय सिंग परस्ते के मताबिक मुरतक का नाम संतोस है जो की बिलहरी का ही रहने वाला था वही CCTV फुटेज में साफ तोर पर देखा जा सकता है कि कार के ड्राइवर ने युवक को संभलने तक का मौका नहीं दिया पहले ठककर मारी और इसके बाद कार युवक पर चड़ाते हुए भार नेकला घटनाल के बाद से अब तक कार ड्राइवर और उसके कार का पता नहीं